कि खेलो फ्रेंस आप से भी का स्वागत है आपके अपनी यूटूब चैनल स्टाड़िवेश सुजीत में तो दोस्तों आज हमें क्लास 12 के किमेश्टी के महत्तपूर अबजीक्टिव कोसंस के बारे में डिस्कूस करेंगे तो कि पर इसे लाज तक देखेगा क्योंकि यहां जो सेसन है बहुत ही मात्पूर होने वाला है जिनका भी एक जाम इस साल होने वाला है उनके लिए खास वीडियो होने वाला है तो चलिए हम लोग बारी-बारी से दिखते हैं प्रस्णों को और यहां पे आज का फॉस्ट ना प्रस्ण है कि ग्रेफाइट कीस परकार का क्रि जता ही याद रखेगा तो यहां पे ऑप्सन नमबर जो ए हे वा राइट अंसर हो जेगा और यहां पे आप देखेंगे कि पींड केंदरित घनकार इकाई सेल में परमाड़ू के संख्या कितनी होती है तो इसमें यह दो होती है यह जो ए वा सही अंसर हो जेगा आप अपना कैसे लगा यह सभी इंटरनेट पर जारी हुए प्रश्णों का सेशन है दुस्तों यानिकि इसमें पांच सेट होने वाले हैं पांच सेट को अच्छे से त्यारी कर लेते तर नाइंटी परसेंट कोशन से इसी से ही रहने वाले हैं यानिकि जो सी है वह सही एंसर हो जएगा और यहां पे आप देखेंगे कि निमने लीकीत में कौन सा पदार्त सबसे अधिक हिमांग औ Túneamon उतनकरता है K2SO4, NACL, यूरिया या ग्लुकोस यहाँ पे सोबसे अधिक पुछा है तो सोबसे अधिक ही मांग और नमनो करेगा तो वह तो K2SO4 ही करेगा दोस्तो यानि कि जो अप्सन नमर ए है वह राइट एंसर हो जाएगा इसका PDF चाहते है तो PDF आपको टेलिग्राम ग्रूप से जोईन होका इसका PDF डाउनलोड कर सकते हैं प्रेक्टिस के लिए दोस्तो डिस्क्रिप्शन बक्स में उसका लिंक दिया गया है ठीक, तो द्रवित NACL के बेधुत अभगाटन के कैथोड पर मुक्त होता है, काफी महत्यपूर प्रश्न दोस्तो यहाँ पर इसको कैथोड वाला को जड़िया बनाईए तो क्या क्लोरीन, सोडियम, सोडियम अमलगम या हाइडोजन तो ड्रविड NACL NACL तो है ही, यहाँ पर तो अभगाटन के कैथोड पर मुक्त क्या होता है, तो आपका इंसर अब तक आगे होगा, कि इस पर सोडियम होगा, कैथोड कहेगा तो केथोड पर अने पलस रहता है तो कैथोड पर पोजेटिव आवेस रहता है, अगर वहीं एनोड कहता तो एनोड पर CL है तो CL पर माइनस चार्ज हो रहता है तो यहाँ सोडियम के साथ इसका राइट एंसर चला जाएगा उमीद करते हैं आपको समाझ में आया होगा कि केथोड पर जो मुक्त होगा वो सोडियम होगा अगर इनोड कहता तो वहाँ कलोरीन इसका राइट एंसर हो जेता तो इसका मानक औकरन विभाव पूछ लिया गया है तो इसका जो औकरन विभाव होगा यह माइनस में 0.076 वोल्ट हो जाएगा यानि कि जो C है वह सही एंसर हो जाएगा और सी करन विभाव यहां पे प्लस में है वहीं तो वहीं जब मानक और करन विभाव जब ग्याद करेंगे तो यह इसका माइनस में आता है याद रखेगा निकापसर जो सी है वह सही अंसर होजेगा और यहां पे सिवेन अप्रस्ण है कि चीनी के प्रतिलोपन को गुलुकोस यह फ्रॉक्टोस बनने की अभिकिरिया को निमने परकार से दार्स आज जाता है यहां पे देखते हैं C12, H22, O11 और H22 से जब परकिरिया करते हैं अमले के माध्यम से निकि H पलस आयन से तो यहां पे कुलुकोस और फ्रॉक्टोस में यहां तूट जाता है ठीक तो यहां प को देखेंगे यह तो प्रस्न देखते हैं आपका एंसर आ गया होगा कि किसी अभिकिरिया का बेग निमनांकित परकार से व्यक्त किया जाता है ठीक और बेग के इन्टू A A2 B तो इस अभिकिरिया कोटि क्या होगी तो यहां पे A A2 है तो हम जानते हैं कि गुना में जो पा पावर B के पावर कुछ नहीं है तो एक है और इसका पावर दो है तो एक और दो मिलकर तीन इसका राइट एंसर हो जएगा जो अभिकिरिया के कोटी होगी वह तो तीन ही आएगी दोस्तों यानि कि जो अप्शन नमर B है वह सही एंसर हो जएगा और यहाँ पे आप करते हैं तो प्रशन को आप सही से जरूब पढ़ने का प्रियास किजिए क्योंकि अपकी बार का लक्ष है पॉइंटिसें पॉइंटिस एक भी कम नहीं होना चाहिए दोस्तों यह हमारा स्वपर्शन ग्रांटी है कि आप लाएंगे ही इस साल पॉइंटिसें प्रशन को जिसे धातु का निसकर्शन फायदे मन्द यानिके अधिक्तम फायदे मन्द होता है तो वह क्या कालाता है काफी महत्तपूर्ण प्रशन दोस्तों कि वह प्रकृतिक पदार जिसे धातु का निसकर्शन फायदे मन्द होता हुआ तो अयसकी ही होता है दोस्तों यहां पर जो है तो यह तो silver होता है दोस्तों यानि कि option पर जो यहाँ पे C है वह साही answer होजेगा silver is the right answer for this questions और यहाँ पे आप देखेंगे कि निमने लीखीत में कौन hydrogen बंधन नहीं बनाता है यह तो हलवास वाल अब आपको लगता होगा कि इन में से कौन hydrogen बंधन नहीं बनाता है तो hydrogen बंधन यहाँ पे जो phone हो गया phone तो nitrogen जो की है यहाँ पे बनाएगा और O यहाँ पे H bond बनाएगा और H F यह भी बनाएगा लेकिन जो ACL है यह नहीं बनाएगा यानि कि जो C है वह सही answer हो जगा और यहाँ पे acid यानि कि sulfur का oxidation number क्या होता है तो यहाँ पे 2, 8, 8 और यहाँ पे 2 तो जाइब सी बात है इसकी बाहरीक अक्षा में दो ही electron है तो दो ही oxidation number होगा यानि कि option बर जो A है वह right answer हो जगा दोस्तों और यहाँ पे आप देखेंगे कि प्रबल अमल इनमें से बताने है कौन सा योगिक है तो निमने लीखी तिमेक योगिक में से यहाँ पे सबसे प्रबल अमल कौन सा है HCL, HF, HBR या HI तो आपका answer अब तक आगे होगा कि इसका answer क्या होना चाहिए जो HI होता है यह सबसे प्रबल अमल होता है जो की right answer होजेगा और यहाँ पे पंदरन जो प्रस्न है कि गोता खोरी में स्वसन है तो यंत्रों में कीन गैसो का मिस्रान होता है जब हम जानते हैं कि जो पंडूबी होते हैं जो ब्यक्ति पंडूबी के रूप में जाते हैं पानी के अंदर तो उसमें वो अपने पीट पर एक लादा हुए एक टंकी लिए रहते हैं ठीक तो वह सांस लेने के लिए रखे रहते हैं टंकी को तो वहीं टंकिया में कौन सा गैसों का मिश्रन होता है तो आपका एंसर आएगा हिलियम ऑक्सीजन और नाइट्रोजन जो की बिल्कुल ही राइट एंसर हो है यानि कि जो सी है वह सही एंसर हो जेगा और आज का मोटिवेश साल तो 15 में 25 में 25 तो लाना ही है दोस्तों यानि कि अपना मेहनत जारी रखेगा जब तक एक्जाम न बीच जाए अगर इस सेशन को अच्छे से त्यारी कर लेते हैं तो इससे कोशन बिल्कुल ही 100% आने वाले हैं दोस्तों तो आपको मंजिल भी मिलेगी और मंजिल का माज सार्णिख के अंदरगात आता है A Block Of Elements, P बिला के तत्वा, F Block Of Elements तो आपका एंसर अपता का गया होगा कि संक्रमाण तत्व plumbing कि आता है D- gesettов कि आपका अगर 80% बनता हो एकजा में तो आपका 90% एकजा में आई ये हमारा 100% गरांटे कि आप ला सकते हैं इतना मेहनत कर दिजिए इस से बचे हुए समयों में और यहाँ पे आप देखेंगे कि निम्ने लिखित में कौन प्रथम संक्रमर तत्व के स्रेणी में स्रेणी का स सदस्वन नहीं पूछा है दोस्तों तो क्रोमियम होता है ये भी होता है लोहा भी होता है और एमें भी होता है और जो मेंगनेसिम होता है यह नहीं होता है यहाँ पर जो सी है वह सही एंसर हो जेगा और यहाँ पर लेंधे नायट संकूचन की स्तथ्य के लिए उतरदाई है काफी महत्तपोर प्रसन है दोस्तों कि लेंथे नाइड संकुचन किस तथे के लिए उतरदाई है तो आपका एंसर आएगा जो की बिल्कुल ही राइट एंसर होगा जेढार और एचेफ की त्रीजिया लगभग समान ही होती है निकी लगभग बराबर ही होती है दोस्तों तो लोहा और नीकल और ये फी ये सभी तो ये लोह चुमबकिये होते हैं तो यहाँ पे जो जेड हैं होती है प्रती चुमबकिये है ये और चुमबकिये होजएगा कॉपर याद रखेगा ऑप्सन अबर जो यहाँ पे जो डी है वह सही एंसर होजएगा जो की प्रती चुम कि इसमें कि इसमें डी एस पी टू होता है है यानिके जो सी है वह सही एंसर के साथ राइट एंसर हो जाएगा दोस्तों और चानल पर नहीं जूड़े हो तो ज़रू सब्सक्राइब किजिएगा चलते हैं नेक्ट नव प्राश्ण के बारे में देखते हैं तो यहां पर आप देखने का प्रयास करेंगे कि PTC2H4 CL3 में PT की ऑक्सिडेसन नवर क्यात करने हैं तो इसका तो ऑक्सिडेसन नबर 2 आता है दोस्तों नियंकर को आपका answer भी आगिया होगा कि two chlorobutane two chlorobutane को ही secondary butyl को ride कहा जाता है यानि कि option वर जो भी है वो सही answer हो जेगा और यहाँ पर आप देख रहे होगा यह काफी महत्तपूर परशने हैं दोस्तों यह subjective questions में पूछा जाता है कि निमनली खीत में किस बिधिद्वरा primary, secondary और tertiary alcohol में विभेद किया जाता है तो आपका answer भी अब तक आ गया होगा कि इसका answer क्या होगा कि यह सभी के साथ विभेद किया जा सकते हैं उपर्यूक्त सभी all of these इसका right answer होजेगा और यहाँ पर देखेंगे कि निश्चेतक के रूप में किसका प्रियोग करते हैं chloroform, acetylene, iodop form या मिथिये निश्चेतक उसे कहते हैं दोस्तों जब हम लोग देखते हैं कि trainer या बोसों में जो मनुस्य के मुह पर नहीं होता है कि रुमाल फेंकर उसको बेहोसी कर देते हैं वहीं निश्चेतक होता है तो वहीं उसमें chloroform सुणा दिया जाता है यानि कि option मेर जो A है वह right answer हो जएगा chloroform is the right answer for this question सेसा नाची लग रहे हैं उससे एक लाइक जरू किजएगा दोस्तों और इसका subjective चाते हैं formaldehyde या acetaldehyde तो इसमें acetone का निर्मार होता है ठीक तो यहाँ पे जो option number C है वह सही answer हो जएगा और यह जो देख रहे हैं कि alcohol में कौन रहता है इससे related 100% question आपके body exam में रहेगा इससे related questions कि alcohol में जो रहता है कि यात्मक समूह तो option number जो A है variety answer हो जएगा जो C है यह ketone होता है C ketone ketone और यह जो है option number भी यह aldehyde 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 हो जएगा और यह amide हो जएगा amide और एक आता है C double bond OH यानि कि यह carboxylic acid का यह होता है ठीक तो यहाँ पे option number जो A है variety answer हो जएगा और यहाँ पे 27 नव प्रस्ण को आप देख रहे हैं कि निवनली खित में कौन aldehyde और ketone में भी भेद कर सकता है aldehyde और ketone में कौन भी भेद कर सकता है तो आपका answer भी आया होगा जो कि बिल्कुँ ही right answer होए failing billion failing billion is the right answer for discussions यानि कि option number जो A है वो right answer होजेगा और primary amine का क्रियात्मक समूह कौन सा है primary amine का पुछा है तो हम जानते हैं कि CS3 CS2 और यहाँ पे NS2 को हम लोग primary amine कहते हैं तो option number जो B है वो सही answer होजेगा अगर वहीं CS मा लग यहाँ पे हम इसको हटा देते हैं और यहाँ पे हम CH यहीं रख देते हैं और यहाँ पे हम लोग CS3 कर देते हैं और यहाँ पे हम लोग NS कर देंगे NS जब कर देंगे यह secondary amine होजेगा और वहीं यह यह primary amine होजेगा option number B अगर वहीं अगर N जोटता तो N अगर जोटता है तरसेरी amine का होता है तो option number जो B है variety answer होजेगा और यहाँ पे 29 प्रस्ण को आप देख रहे हैं कि तौनू अल पछारिये के MnO4 के घोल को क्या कहा जाता है काफी BBA प्रस्ण है दोस्तों कि तौनू अल पछारिये के MnO4 के billion को क्या कहा जाता है तो इसे ही हम लोग assigns से कहते हैं कि इसे BR अभी कर्म के के रूप में हिसे जानते हैं दोस्तों यानि कि option number जो C है आपका answer सही हो जाएगा बिल्कुल ही assigns तरीके से हम लोग 25 प्रस्ण ला देंगे दोस्तों पूरता विश्वास रखिये दोस्तों इतना revision करवा देंगे परिक्षा से पहले कि यह थर थर कापे का objective questions की आखिरे हम 70 में से 35 बनाएगे इसका यानि कि 70 में लग भग आपको 60 plus questions का answer मालुम रहेगा पहले से ही तब चून चून के बनाएगे यानि कि नहीं कोते हैं और निमम्नि लिखित में क्या बनता है nitrogen, ऐनेले, बेंजीन या zincIST फिनक्षाइड तो जब phenol होता है यहाँ पर phenol का सुत्र देख लिजिए phenol का आकरेती भी पूछा जाता है ठीक हाँ फिनॉल को जास्ता चूर्णकी साथ जब अभी किर्या करते हैं तो उसमें बेंजीन का निर्मार होता है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं बेंजीन यहाँ पर C6 A6 यह बेंजीन का क्रियात्मक समूँ है यानि कि option मेर जो C है वह सही एंसर हो जएगा और यहाँ पर कर्बोक्सिलिक और और अप्सन नमर ए है यह एडि हाइट कहो गया अप्सन जो द है वह अलकोहल कहो गया यानि कि जो C है वह सही एंसर हो जएगा और यहाँ पर आप देखेंगे कि एक कार्बनिक योगिक की अभिकरिया एने एच चिस योथीरी के संत्रिप्ते जलिये बिल्यान से कराने पर फुदाहत का आवाज होती है ठीक फुदफुदाहत यानिक फुदफदाहत की होती है निमन में से वह कौन सा योगिक है यहाँ पर आप योगिक बताना है तो जो योगिक यहाँ पर है दोस्तो वह तो एसीटिक एसीड होता है एसीटी कमले यहाँ पर आप्सन मर जो C है वह और सही एंसर हो जेगा और A C T कामले की बात करें यह सीरका में पाय जाता है, याद रखिएगा, तो अप्षन्माद जो C है वह सही एंसर हो जेगा और यहाँ पे पूछ लिया गया है, कि A star को निमने लिखित में की सुत्र से व्यक्त करते हैं, Aster का पुछ लिया गया है तो काफी महत्त्यपूर्ण है तो Aster को हम लोग जानते हैं यहाँ पे Aster का ये और यहाँ पे C और double band O फिर O, R यानि कि option में जो B है वो राइट एंसर हो जाएगा और यहाँ पे देखेंगे Nitro-Alcane Nitro-Alcane के ओकॉरन से क्या बनता है Nitro-Alcane के ओकॉरन से जो बनता है अब का एंसर भी आ गया होगा कि इसका एंसर क्या होना चाहिए तो यहाँ पे Nitro-Alcane का ओकॉरन से primary amine बनता है यानि कि जो C है वो सही एंसर हो जाएगा primary amine यानि कि CS3, CS2 और यहाँ पे NH2 हो जाएगा यह primary amine है जो कि option मर्स C में इसका right answer दिया हुआ है और यहाँ पे देखेंगे DNA और RNA में भस में उपस्ती थे यानि कि इनमें से दूनों में ऐसी कौन सी इस्तितियाती है जो दूनों में समान होती है तो यूरेसील तो यह RNA में उपस्ती थे तो इसमें यह गलत हो जाएगा और यूरेसील तो यह भी RNA में उपस्ती थे यह भी गलत हो जाएगा और थाइमीन जो होता है यह यह होता है DNA में जो कि यह भी गलत हो जाएगा यह कि इसमें समान दर्सान है तो समान वहीं हो जाएगा, option number B, अब तक आप दे दियो होंगे, कि guanine, adenine और cytosine जो होता है, यह दोनों में लगभग समान होता है, यनि कि 100% यह समान रहता है, और O समान वहां रहता है, जो DNA में thymine उपस्तित रहता है, लेकिन वहीं RNA में uracid उपस्तित रहता है, इसलिए और O समान है, लेकिन यहां पर यह जो 3 होता है, guanine, adenine और cytosine यह समान रहता है, दोनों में, तो वहीं इसका right answer हो जएगा, और यहां पर देखेंगे, कि निमने लीखित में संदार्तिया मानो शरीर द्वारा नहीं बनाए जाते हैं, enzyme, vitamin, protein और hormone, तो मानो शरीर के द्वार वहीं नहीं बनाए जाता है, vitamin, क्योंकि यह vitamin जो होता है, यह अलग से हम लेते हैं, वहीं इसका right answer हो जाएगा, और यहां पर देखेंगे, कि निमने लीखित में किस बहुलक में amide बंधन पाए जाता है, amide बंधन, तो amide बंधन जाहिस बते, nylon 6-6 में पाए जाएगा, यान सेशन में बस इतना है, अगर सेशन आपको थोड़ा सभी अच्छे लेगी हो, तो एक लाइक जरू कीज़ेगा दोस्तों, और चानल पर नहीं जूड़े हो, तो चालंग को जरू सस्क्राब कीज़ेगा, और इस वीडियो को अधिक सर धेक अपने दोस्तों को जरूर सेयर की जिएगा, तो मिलते हैं नेक्स्ट टूडियो में नहीं उम्मीद कसा, तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू,